सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाईए बैल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से दोस्तो आज हम बात कने वाले हैं अनुसंधा नैतिक्ता यानि की रिसर्च इथिक्स की इसमें से दोस्तो पहले काफी कोशिन आज के हैं और इसके साथ दोस्तो आज हम बात कने वाले हैं डेटा कुलेक्शन मेथड की तो ये दोनों टोपिक हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपोरेंट है तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तो अगर आपको नेट और जयार चाहिए तो हमारा पेड़ कोर से ज़रूर जोइन किजी इसमें हम आपको क्या देने वाले हैं नमबर एक 2022 के न्यू अपडेटिटे इनोर्स देंगे नमबर दो 2012 से लेके 2020 तक सभी सिट के कोशिन पेकर हिंदी इंग्लिस में देंगे देने वाले हैं इसके अलावा भी आपको पेड़ कोर्ष में बहुत कुछ मिलने वाला है हम आपको मैथ और दोस्तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि अनुसंधान नैतिक्ता क्या होती है यानि कि रिसर्च एथिक्स का मतलब क्या है देखें अनुसंधान नैतिक्ता का अश्य अनुसंधान की पर्दत संकलन तता विवेचन के चरण में संगत माना जाता है यानि कि इसका मतलब क्या है दोस्तो जब हम डेटा कोलेक्शन करते हैं सेंप्लिंग करते हैं जब उसका एनलेसिज करते हैं तब इसका ध्यान बहुत ज्यादा रखा जाता है और इसके अनुसंदान नैतिक्ता के इंदर बहुत सी चीजी आते हैं जैसे कि सोद रिपोर्ट को त्यार करना समस्या का परतिवेदन करना इतियादी के इंदर इसका उपयोग किया जाता है और इसको अच्छे से समझने के लिए हम और बातों पे ध्यान देते दोस्तों देखी इमांद इमानदारी से काम करना बहुत ज्यादा जुरूरी है जब हम डेटा कॉलेक्शन कर रहे तो उसके अंदर इमानदारी दिखाना जुरूरी है ऐसा ना हो कि हम जैसे डेटा कॉलेक्शन कर रहे हैं हमें मानके चलिए छे गाउं का डेटा कॉलेक्शन करना है छे गाउं के अंदर से data collection कर लो सो लोगों का data लेना एक अपने गावों से ले लो और रिसर्च के अंदर दिखा देंगे हमने कि हमने छे गावों का डेटा collection किए हैं तो दोस्तों वो जो क रिसर्च होगी हमारे अच्छी research नहीं होगी वो अनुसंधान नयतिकता का उलंगन होगा तो ये चीज़ हमें ध्यारणा करना जुरूरी है पुर्वा अगर है तथा बरांत धारणा से बचना यानि कि अगर हमने पहले से कोई धारणा बना रखे है अपनी research के बारे में जो research हम कर रहे हैं जैसे कि म सब कुछ देखते लोग तो टो भी टीवी को भूल गया तो हमारी जो अवधारणा दोस्तों उसको छोड़ना पड़ेगा रियालिटी देखनी होगी हमारी रिसर्च के अंदर कि क्या रियल में आज भी लोग टीवी देखते क्या टीवी का आज भी बूरा प्रभाव पड़ आया नहीं पढ़ रहा तो वो छी चीज Cincinnati हमें अब Eagles के हिसाब से करनी हो गी इसके साथ साथ दोस्तों व्यक्ति प्रक्ता से परे होनी चाहिए हमारी स्षय यानि कि पर्सुनल चीजे उसके आंडर नहीं होनी इसके साथ दोस्तों आगे हम बात करें जैसे गंभीर एवम ध्यान पूर्वक तरीके से कारे करना यानि कि सीरियस होके कारे करना जरूरी है और अच्छे तरीके से कारे करना जरूरी है हमारे एप्रकासित और डेटा मेथड का यूज नहीं करना हमें ऐसे किसी भी डेटा या म systematic ढंग से होते हैं उसमें ऐसा नहीं है कि हम अपनी तरह से research करने लगे नहीं ऐसा नहीं research होनी ऐसी होनी चाहिए जो valuable हो और जो authentic हो ऐसी research होनी चाहिए इसके साथ आगे मात करते हैं दोस्तों विश्वसनिया प्रिक्रिया होनी चाहिए अभी हमने यह बात कर लिए ज्यान व्रिधी में साहिक होनी चाहिए अपनी रिसर्च गोपनियता वह सवायता का समान रखना चाहिए अगर हम किसी गाओं के इंद्रिया कहीं भी डेटा कुलेक्शन करें वहाँ पर व्यक्ति कहता कि मेरी जानकारी मेरा नाम पता अपनी रिसर्च के इंद्र मत देना तो हमें उसका नाम पता नहीं देना यानि कि उसकी गोपनियता रखना हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है और उसकी सहमती होना भी जरूरी है जब भी हम किसी से रिसर्च कर रहे है तो उसे बगैर बताए हम डेटा कुलेक्शन नहीं कर सकते बगैर बताए सेंपल इकठा नहीं कर सकते हैं अगले व्यक्ति को पता होना चाहिए कि हम क्या रिसर्च करने और इसका कहां पर उप्योग करेंगे यह सारी चीजे उसको पता होना चाहिए कलात्मक वर सरजन सिलता प्रकिरिया होनी चाहिए हमारी रिसर्च के अंदर एक क्रियेटिवीटी होनी चाहिए यह नहीं कर व्मयल्टी नहीं करनी चाहिए. वह सकते हैं, हमारी सब्सक्राइब और जो एलर क्या क्या हो सकते हैं उनके बाद करते हैं जैसे कालपनिक आउधार беспpping ठीब दर्पाइब थिस All- Combat थीसिज हम बना सकते हैं लेकिन हाइफो थीसिज का ही रिजल्ट हम नहीं उसके अंदर इंकलूड कर शकते बहई जैसे हम घर बैठे यह डिसाइड कर दे बहई मोबाइल देखने से बच्चों पे बहुत बुरा परभाव पड़ता है और इससे यह भीमारी हो जाती है नहीं ऐसे हमें रिजल्ट नहीं देने काल्पनिक रिजल्ट हमें नहीं देने हमें पुर्वा ग्रहय तथा पक्सपात से बचना चाहिए, यानि कि हमें पक्स पात नहीं करना चाहिए, जैसे वही मैं बात बता रहा हूं कि हमने 6 गाओं का डेटा कुलेक्शन करना है, तो यह नहीं है कि हम अपने गाओं से ज्याधा लोग इकठा कर ले और दूसरे गाओं से कम डेटा कुलेक्शन कर दे नहीं ऐसा पक्सपात उसके अंदर नहीं होना चाहिए पर दूसित तथे तथे जो है वो बिलकुल सही होने चाहिए गलत तथे हमारी रिसर्च के अंदर नहीं होने चाहिए इसके साथ में दोस्तों भरांतिया नहीं होनी चाहिए हमारी रिसर्च के अंदर और इसके साथ साथ दोस्तो और चीजी है जैसे पर्ति भाग्यों को उचित जानकरी एकत्रित करने सहमती समेंदन सिल जानकरी प्राप्त करने गोपनियता बनाई रखने जैसे मुद्धे परवी ध्यान देना चाहिए यह चीज हमने बात कर लिए दोस्तों जब भी हम क जो वीडियो होगी आप सभी को पता है कि हम साथ की साथ लाइ मौक टेस्ट भी लेते हैं तो उसके अंदर हम देखेंगे कि आज तक कितने कोशन रिसर्च इथिक्स से आज आ चुके हैं यानि कि किस किस तरह के कोशन आते हैं सोध नैतिकता से वो हम देखेंगे उसी से आपका ये टोपिक बहुत अच्छे से कलियर हो पाएगा क्योंकि बहुत सी चीजे ऐसी होते हैं दोस्तों जो हम ठियोरी के अंदर नहीं पढ़ पाते हैं और हम कोशन के अंदर उनको समझ पाते हैं तो दोस्तों हमारी जो लाइव मौक टेस्ट वाली कलास है वो जुरूर देखना ताकि आपको पता चल सके कि रिसर्च इथिक से रिलेटीड किस तरह के कोशन आते हैं तो वो कलास आप जुरूर करना दोस्तों आगे हम बात करते हैं दोस्तों हमारा है डेटा कोलेक्शन मैथटड देखिए हमें डेटा कोलेक्शन करना पढ़ता है रिसर्च के अंदर लिए आता है दोस्तों प्राइमरी सोर्च ओफ डेटा कोलेक्शन प्राइमरी सोर्च आरे क्रियेटीड एज क्लोज टू दा ओरिजिनल इवेंट और फिनोमिनल एज इट पोसिवल टू वी फोर एक्जामपल ए फोटोग्राफ और वीडियो ऑफ एन इवेंट यानि कि प्र कहीं पर जाके फोटो क्लिक कर रहे हैं किसी का वीडियो बना रहे हैं किसी चीज़ का किसी इवेंट को रिकोर्ड कर रहे हैं तो वो क्या होगी दोस्तों हमारी प्राइमरी सोर्च ओफ डेटा कोलेक्शन हो गया और इसके दर दोस्तों जैसे या पे आप हिंदी इंग्लिश में देख सकते हैं ऐसा research data जो हम सीधे तोर पर वास्तविक घटना या स्तुरोथ से प्राथ करते हैं उसको हम प्राथ्मिक प्राथ कहते हैं इसके अंदर दोस्तों जैसे इसमें question आते है कि direct हम mail के दवारा कोई question पूछे रहे तो वो किस तरह का data collection होगा तो वो होगा दोस्तों हमारा primary data collection होगा और इस से related भी हम दोस्तों question करेंगे हमारी live mock test में उसमें आपको अच्छे से पता चल जाएगा आगे हम बात करते हैं दोस्तों secondary source of data collection इसके इंदर क्या होते हैं दोस्तों secondary source are based on or about the primary source यह क्या है कि primary source के उपर depend होते हैं for example article and book in which author interrupt data from other research इसके इंदर क्या होते हैं दोस्तों मान के चलिए किसी वेक्ती ने interview लिया हुआ है तो वो उसने अपनी book के अंदर लिखा हुआ है हम उसका उसकी information यूज़ कर रहे हैं अपनी research के अंदर तो वो क्या हो गया दोस्तों secondary source of data collection हो गया यानि कि उसने interview लिया उसके नाम का तो वो क्या हो गया primary source हो गया लेकिन अपने नाम का क्या होगा वो secondary source of data collection हो गया यानि कि ऐसा data जो पहले से मौजूद हो उसको use करना वो क्या कहलाता है secondary source of data collection कहलाता है और इसके अंदर जैसे हम और बात करें जैसे आर्टिकल होगे बुक्स होगी उसमें से जो information लेते हैं वो हो गया न्यूज पेपर से अगर हम information लेते हैं पुराने न्यूज पेपर से तो वो भी क्या होगी हमारी secondary source of data collection होगी and secondary source of data collection यानि कि tertiary source जो होता है दोस्तों वो primary plus secondary data collection का mix up होता है इन दोनों को जब हम use करते हैं primary source और secondary source को तो वो क्या कहलाता है tertiary source of data collection कहलाता है और दोस्तों इन तीनों से question आ चुके हैं पहले दिसंबर 2019 में भी आ चुके और पहले भी आ चुके हैं और अब भी इसमें से question आने के समभवना है इन सभी को दोस्तों हम live mock test में करेंगे तो वो आप जरूर करना और इसके example देखे तो दोस्तों encyclopedia हो गया वीवियोग्राफी हो गया और handbooks वेगरा हो गी हमारी ऐसा research data जो हम प्रात्मिक स्त्रोथ और दिवित्य स्त्रोथ से प्राप्त करें उसको हम तृत्य सोर्ष ऑफ data collection कहते हैं तो यह चीज़े आपको याद होनी चाहिए दोस्तों यह बिल्कुल easy चीज़े हैं इनको हम असानी से याद रख सकते हैं और most important topic है दोस्तों यह हमारा research ethics और data collection तो यह दोनों आप अच्छे से कर लेना और लाइमोग test में इससे related जो भी question आए वो हम करेंगे दोस्तों अगर आपको नेट और ज्यार्स चाहिए तो हमारा paid course से जरूर जोईन किजी इसमें हम आपको क्या देने वाले हैं नमर एक 2022 के new updated notes देंगे नमर दो 2012 से लेके 2020 तक सभी shift के question paper हिंद इंगलिस में देंगे नमर तीन के दोस्तों हम आपको 2012 से लेके 2020 तक सभी shift के unit wise question आपको देखने को मिलेंगे नमर चार के दोस्तों हम आपको unit wise के अलावा आपको sub topic wise question भी देंगे आज तक जैसे जो भी type of research से question आजके वो अलग है, hyphothesis के अलग है, type of company question से जो भी question आजके वो अलग है यानि कि sub topic wise question भी आपको मिलने वाले है नमर पांच के दोस्तों हम आपको old 10 unit की add free videos देने वाले हैं इसके अलावा भी आपको paid course में बहुत कुछ मिलने वाला है